नमस्कार, आपका स्वागत है। दोस्तों, हमारे प्राचीन शास्त्रों के अनुसार हमारे आसपास के वातावरण का हमारे जीवन की हर स्थिति पर गहरा प्रभाव पड़ता है। पशु पक्षी, पेड़ पौधे, सजीव निर्जीव, इन सभी प्रकार के जीवों से निकलने वाली ऊर्जाएँ हमें काफी हद तक प्रभावित करती हैं। कुछ हम पर नकारात्मक प्रभाव डालती हैं तो कुछ सकारात्मक प्रभाव डालती हैं। इसीलिए इन्हें हमारे जीवन का अभिन्न अंग माना गया है। प्राचीन ऋषि मुनियों के अनुसार हमारे आसपास रहने पर पशु पक्षी आने वाले बुरे हालातों को पहले ही भांप लेते हैं। इसके साथ ही ये मनुष्य को कई बार इन परिस्थितियों के विषय में संकेत भी देने का काम करते हैं। यदि हम इन संकेतों को समझ जाएँ तो हम पहले ही सावधान होकर उन परिस्थितियों का सामना कर सकते हैं। इसलिए आज के इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं पक्षियों द्वारा दिए जाने वाले कुछ ऐसे संकेतों के बारे में। यदि हमारे जीवन में अच्छा या बुरा समय आने वाला होता है तो किस प्रकार ये पक्षी हमें संकेत दे देते हैं और इन संकेतों को हम कैसे समझ सकते हैं। तो चलिए जान लेते हैं उन संकेतों के बारे में। पर उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ ही वीडियो को लाइक करना ना भूलें। सबसे पहले बात कर लेते हैं कबूतर के बारे में। जहां एक और सुबह सुबह घर में कबूतर दिखने या उसके गुटरगू के चलते प्रेम संबंध होने की मान्यता है, वहीं यदि शाम को कबूतर की गुटरगू सुने तो यह घर में चोरी होने और लड़ाई झगड़े होने के भी संकेत माने गए हैं। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार घर में कबूतर का आना अशुभ माना गया है, इसीलिए आपके घर में यदि कबूतर का घोंसला बन गया है तो उसे तुरंत हटा दें, क्योंकि कबूतर का संबंध राहु से होता है। इसीलिए कबूतर का घोंसला घर में नकारात्मकता लाता है और उस घर के लोगों को भी असफलताओं का सामना करना पड़ सकता है। दूसरा पक्षी है कौवा। कहा जाता है कौवा एक ऐसा पक्षी है जिसे होने वाली घटनाओं के बारे में पता चल जाता है। आपको बता दें कि अगर कौवा किसी व्यक्ति के सिर पर बैठ जाता है तो इसका मतलब होता है कि उस व्यक्ति का मान सम्मान खोने वाला है या फिर उसके घर में पैसों की कमी होने वाली है। यदि अचानक बहुत सारे कौवे आपके घर में आकर शोर मचाने लगे तो ये संकेत अच्छे नहीं माने गए हैं। कहा जाता है कि ये उस घर के मालिक के लिए खतरे का संकेत हो सकता है। तीसरा पक्षी है उल्लू। दोस्तों, उल्लू माता लक्ष्मी का वाहन अवश्य है, लेकिन घर में इसका आना अशुभ होता है। लेकिन धार्मिक मान्यताओं के अनुसार दिवाली के दिन उल्लू का आना शुभ माना जाता है। उस दिन यह देवी लक्ष्मी के आने का संकेत देता है, लेकिन अन्य दिनों में इसका घर में आना हानिकारक होता है। माना जाता है कि घर में उल्लू के आने से घर में नकारात्मक ऊर्जा का वास आता है और घर की उन्नति तक रुक जाती है। इसलिए घर पर या उसके निकट उल्लुओं का आना या बोलना मना या अशुभ माना जाता है। चौथा पक्षी है चमगादड़।
आपको पता होगा चमगादड़ दिन में नहीं देख सकते, इसीलिए इसे रात का ही पक्षी कहा जाता है। इसके साथ ही ये भूत प्रेतों की तरह उल्टा टिका हुआ होता है। इसीलिए धार्मिक मान्यताओं के साथ साथ शास्त्रों में घर में चमगादड़ का आना अपशगुन माना गया है। घर में चमगादड़ों का आना या घर के निकट मंडराना मृत्यु सूचक है। यद्यपि घर के चमगादड़ों का वास आपको मृत्यु तुल्य कष्ट दे सकता है। पांचवा पक्षी है चिड़िया या बुलबुल। आपको बता दें कि घर के निकट किसी चिड़िया का व्यवहार ही घर में घटने वाली घटनाओं को निर्धारित करता है। यदि चिड़िया आपके घर में या घर के निकट घोंसला बनाए तो यह सौभाग्य का चिन्ह है। भविष्य में कोई शुभ समाचार या उन्नति का अवसर प्राप्त होगा। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं गौरैया के बारे में। दोस्तों, गौरैया का घरों में आगमन सदियों से भारतीय संस्कृति में शुभ संकेत माना गया है। इसके आने से जीवन में मधुरता आती है और जो विफल हुए कार्य होते हैं वो पुनः सफल हो जाते हैं। इसके साथ ही ये स्वस्थ पर्यावरण की सूचक भी हैं। बड़े बूढ़े कह गए हैं कि गौरैया घर में रहती है तो घर में सुख समृद्धि रहती है। तो दोस्तों, इस प्रकार से ये पक्षी हमें कई विशिष्ट प्रकार के संकेत देते हैं। क्या आपके साथ भी कभी कुछ ऐसा हुआ है? तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, कमेंट में जय माँ लक्ष्मी अवश्य लिखें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।